नमस्कार डीडी नियूज यूपी में आपका स्वागत है चर्चा में कारकम लेकर उपस्तित हूँ मैं रामेंदु सिंग प्रधानमंत्री नरेदमोदी ने कल वर्चुवल ग्लोबल इन्वेस्टर राउंटेविल समिट को संबोधित करते हुए कहा कि भारत वहिश्चिक विकास के प्रेरख सक्ति बनने के लिए प्रतिबध है उन्होंने कहा कि भारत में निवेसक, विश्वसनीता, लोगतंत्र, इस्थिर्ता, निरंतर्ता और प्रदूसर्ण मुक्त औसरों के साथ मुनाफ़ा कमा सकते हैं प्रदानन्ति ने समिट को संबोधित करते हुए कहा कि हमारा आत्म निर्भर भारत का लच्छ नियोजित आर्थिक गत्विद्यों की रणनीत का हिस्सा है भारत में कोविड-19 के दवरान 13 प्रसर्थ विदेशी निवेस बढ़ा है सरम कानूनों तथा क्रस कानूनों में सुधार किये गए हैं टैक्स रिफार्म समेथ निवेस के लिए उद्योग के लिहास से आवस्य कदम उठाए गए हैं जिसका फाइदा भारत को मिलता हुआ दिख रहा है आईए जानते हैं कि क्या फाइदा देश और प्रदेश को आने वाले समय में मिलेगा क्या इससे भारत में निवेस बढ़ेगा इस चर्चा में हमारे साथ दो लोग दो मेहमान मौझूद हैं द्धर आविश सिंह जी हैं एर्थ सास्त्री भारत कलांडेयर जै तो सिद्धर कलांडर को जानते हैं उसके पास जमीन है और वो खेती करता है और उसमें निवेश के लिए उसको 10,000 रुपए की जरूरत है लेकिन उसके पास 2,000 रुपए है या 4,000 रुपए है और आप 2,000 में जितना वो कर पाता है लेकिन आप एक समय ऐसा है कि आप उसे 6,000 रुपए एक्स्रा दे दीजिए औ और जो भी फायदा होगा उसमें हम आप बाट लेंगे तो उसके परिवार के जीवन पर उसकी अपनी आए पर क्या असर पड़ेगा ठीक वही इस्तिती देश की होती है अगर वो 4,000 के निवेश में 10,000 का उतपादन करता है तो 10,000 के निवेश में वो कम से कम 18,000 का तो वो उतना बाट सकता है उनके भोजन में उनके वस्तर में उनकी सिक्षा में उनके एजुकेशन में तो इस प्रकार से आप देखिए एक परिवार जो है वो खुसहाली और समरद्धता दोनों की और बढ़ता है वो प्रोग्रेसिव होता है और उससे वो तमाम लाइफ सं ला रहे हैं या FDI का इनफ्लो बढ़ता है दिखे एक चीज और मैं इस पस्ट कर दूँ कि FDI का मतलब क्या है कि जो डायरेक्ट इनवेस्टमेंट आता है और डायरेक्ट इनवेस्टमेंट का मतलब क्या है कि जैसे आप कोई प्लांट लगाने जा रहे हैं आपने देखा मतलब मारूती के ब्रांड में सुजगी ने डिरेक्ट इंवेस्टमेंट यह निवेस बाहर में लॉट करके नहीं जाता है वो भारत में ही करंबध्ड तरीके से अन्य चेत्रों में लगतारहता थ है तो ऐसा निवेश जो आ रहा है जो आपके इंफ्रासिट्रॉक्टर में को और ज़्यादा प्रास्पिरस बनाता है तुछ जरा इन सब को एक साथ सोच लें तो देश की आए बढ़ेगी देश में रोजगार बढ़ेगा देश में इंफराइस्ट्रक्चर मजबूत होगा देश में एक शानदार डेमोक्रैसी क्योंकि जब तक रोजगार नहीं मिलता अर्थवेस्था में तमाम उतार चड़ाओ देखिए इस दावर में हलाकि मंत्री जी ने कहा कि 20 अरब डालर का विदेशी निवेस जो कोविड-19 है इसी दावरान आया है भारत में सुधारों के प्रतबद है और विदेशी निवेस है किसे सुईकार कर रहे हैं और निर्यात क विदेशी निवेश जो फॉर इन डिरेक्ट निवेश आएगा वो किस तरीके से जो हमारी अपनी छंता है हमारा अपना जो बाजार है उसकी मांग को पूरा करने में किस तरीके से मदद करेगा और आज हम Global Investor Summit जो हुई है इसमें अगर चर्चा कर रहे हैं तो इसका एक कोविट काल में और उत्तर प्रदेश जैसे राजी ने तो गजब का प्रदर्शन कर दिखाया है उत्तर प्रदेश में इसी कोविट काल में 6 महिने में 6,700 क्रोड की परियोजनाय शुरू हो गई 45,000 क्रोड रुपए के विदेशी निवेश के प्रस्ताव आ गए और वो वि प्लांट एक साथ जो है वो उन पर काम शुरू हो गया प्रदक्शन की शुरुवात हो रही है अगरा के सभी समीप मत्रा से तो आप यह देखें कि किस तरीके से हमने इस कोविट काल का अधिक्तम लाव उठाया है कि आउसर में बदला है जो इसकी बात कही जा रही थी कि आ संकट आया था वो सब तमाम चीजें सुरुकिया में लेकिन इस दौरान क्या हमने प्रगत्य कर ली जो हमारा एक साइलेंट पूरा काम चलता रहा और उस साइलेंट काम ने आज इस सिती पर ला दिया है कि हम आप से एक दो दिन पहले ही चर्चा कर रहे थे कि उसका यह असर है कि जो कोरोना संकट के दौरान सेलरी में कटावती हुई थी कटावती हुई नई हाइरिंग शुरू हो गई और 645 बिक कॉर्पोरेट हाउसेज ने यह एलान कर दिया है कि दे आर रेडी और सेलरी इंक्रीमेंट कि वह अब तंखाएं बढ़ाने को तयार है उनकी टैरी श करता है और दीरकालिक अपरोच के साथ काप करता है तो यह जो वह इन्वेस्मेंट यह जो नए लोगों की हाइरिंग यह जो वह बेतन की कटावती को सवाफ कर देना यह जो इंक्रीमेंट को देने का आईलान कर देना यह सारी चीज़ें कम से कम यह इशारा कर रही है कि एक हमारे नितनियनताओं को आराम से चुपचाप काम करने का अच्छा मौका मिला और इस दौरान बहुत सारे हमने सम कानूनों में जो सुधार किये हमने और कई सारी ऐसी योजनाए की कोविड इंपैट के चलते जो हमारा इस सुमिलस पैकेज आया अभी इस लाकड़ का उसके सा बिस्तार की परियोजनाए जो उसने रोक कर रखी हुई थी उन सब पर तेजी से काम शुरू कर दिया है और अगर आप देखें कि जिस तरह से मजदूरों का यहां पलायन होकर लोग लोटे थे उसका एक रिवर्स प्रॉसेस शुरू हो रहा है और बहुत तादाद में अब कि और ज्यादा लोगों को भीजो और यहां लोग उनको नहीं मिल रहे हैं अभी देखें जो मार्केट है बाजार है कार का बाजार है इस बीच में प्रवासी मजदूरों के समस्याने से निबटने के लिए इस किल मैपिं करा के और कई बड़े प्रमाने में उनका को बढ़े हुए बेतन पर लोगों को रखने की शुरुवात होगी जल्दी उत्तर प्रदेश के लिहाद से ड़क्टर रही जी देखा जाए तो क्या पेनिफेट रहे इसकी बात रही सिदार जी करे थे तो अगर उत्तर प्रदेश के लिहाद से देखो तो निवेश तो किया मानिय मुख्यमंत्री जी ने उसमें कहीं भी किसी भी स्टेट का एक अकलन कर लो मैं समस्ता हूं सिदार जी बढ़िया तरीके जानते होंगे उसको भी हमने एक चैन यहाँ पर देखी है कि मुख्यमंत्री जी ने कहा कि चाहें अपर क्लास हो मिडिल क्लास हो अपर मिड जाहिर सी बाद है कि उत्तरप्रदेश में इस्किल है, इन्वेशन है, इस्टार्टप है, इंफ्रास्ट्रक्ट्चर है, विजनरी लीडर्शिप है, कार्य की कुशलता है, मेकेनिजम है, तो इतनी सारी चीज़ें जब आपको हैं, कि मुख्रपत्री जी ने कई बार अपने संबोधन में भी कहा कि क्यों आखिर उत्तर प्रदेश की और देश और दुनिया के इन्वेस्टर देख रहे हैं अगर उनका दुनिया में सबसे बहुतर डेस्टिनेशन देश बन रहा है तो सबसे बहुतर डेस्टिनेशन ये प्रद सबसे जढ़ा होना है। ंरत है किम आसे संभोधन कि हम आत्म निरभर भारत क Stephen cannot only form वह नहीं नहीं है। हमतर जो आत्म कंतों पॉसल हमारा जो बना दून कोई है। भारत का सबस्सक्राइब ही थैंहार्थ उसके वाद उन्हों ने इतनी सारी चीजे हैं और उत्रपदेश अगर तुलनात्मक तौर परदेश में देखें तो न्यूक्लियस है और मैं तो मानता हूँ मिनी भारत है भारत के अंदर उत्रपदेश तो ऐसा हर्दै इस्थल जो हर द्रस्टी से डेमोक्रेसी के, डेमोग्रेफी के, डेमांड के, मा स्ट्रक्चर के सेंटर में हो और जहां सबसे इस समय एक्टिप जो लीडर्शिप है, विजिनरी लीडर्शिप हो, तो स्वाभाविक है कि उधर इन्वेस्टमेंट का इन्फलो जादा होगा, एक और इसमें मैं जोड़ दूँ आपको, जो कल प्रदानमंत्री जी ने क्रश और कर्शकों की भी बात करी, मैं समझता हूँ कि जैसा कि सिदार जी भी कह रहे थे, आप उत्तर प्रदेश में देखें, जो उत्तर प्रदेश में 38,00,000 लोगों की स्किल मैपिंग कराना, उनका डेटा बैंक तियार करना, उनके लिए कमीशन बनाना, कि भी आप कहां जाना चाहते हो, वहाँ जाओ, हमारे पास आपका डेटा रहता कि आपको अगर कोई वहाँ इंसेक्यूरिटी फीलिंग होती है, कोई चैलेंज आता है, तो सरकार आपकी सुरक्षा के लिए खड़ी होगी, अब लेबर बाहर जाना नहीं चाहता है, क्योंकि उसको यहीं पर रोज दिमांड को बूस्ट कर रही है, तो जहां दिमांड होगी, जहां वालूम आप मार्केट सबसे बड़ा होगा, वहाँ निवेश जाएगा, तो इसलिए उत्तरब देश के पास तो खूबियां है आने के लिए, और उन्हें आना ही होगा, क्रश्चेत्र में तमाम सुधार कि अगर इस लिहाँ से निवेश की लिहाँ से तो क्रश्चेत्र को क्या संभावना है क्रश्चेत्र में दिखती है, यह आज से नहीं बड़ी बहस है, जब हमारे आर्थिक सुधारों की शुरुआत हुई थी, जो 20 साल का जब टेन्योर पूरा हुआ है, उसके बाद यह कहा ज अब हमारा जो कुछ भी है वो ग्रामीर छेत्र में ग्रामीर अथवस्ता की तरफ जो है, वहाँ पर डिमांड क्रेट करना, वहाँ पर रोजगार देना, वहाँ पर पर कृषी में सुधार, वहाँ पर फूर प्रोसेसिंग इंडिस्टी के साथ, मुनाफा कमाने वाली खेती की तरफ लोगों को ले जाना वो खेती जो लाबडायक साबित हो, इन सब छेत्रों में बीच में कुछ वजहों से, कुछ आर्थिक संकटों की वज़े से, जो हमारा सेकंड फेड़ और रिफार्म जो की गाउं की गोर होना था, उसमें थोड़ी रुकावट आई थी, या र लेकिन लेस रेजिस्टेंस जो था, उसके चलते कई सारी ऐसी चीजें थी जो बड़ी तेजी के साथ लागू हो गई, प्रतिरोध जो है, वो उसकी जो प्रतिरोध कम था और उसके चलते बड़े फैसले तेजी के साथ लागू हो गए, अब उमीद ये की जाती है कि जो भी हमारे पास foreign direct investment आएगा यह जो भी हमारे यहां एक visionary investor जब आएगा तो उसकी निगाह शहरों पर कम और गाहों की तरफ जादा होगी शहरों पर कम और गाहों की तरफ जादा होगी आप देखें कि उत्तर प्रदेश में जो investor summit के बाद से लेके अब तक जो अलग अलग दोर में या अलग अलग जो investment को लेकर उत्तर प्रदेश में बाते हो रही हैं उनमें मैं यह देख रहा हूँ कि पहले हमारे पास every sector में invest करने के लिए कोई दो चार पांच परसेंट हम लोगों के अगवारों में सुर्खिया में बनती थी केती किसानी के लिए पांच पीस जी या दस पीस जी प्रस्ताव नहीं है आज की तारिक में बड़ी-बड़ी अभी तक ठीक है MSME को सरकार अपनी तरफ से अभी डॉक्टर रही सिंह साब में बताया कि उन्हें हमने 8 लाक लोगों को कर्द दिया है जो MSME है सरकार अपनी तरफ से कुछ प्रयास का इस बार सरकार ने एक कदम आगे बढ़कर MSME को ग्लोबल कॉम्टिशन में जिसे कहते हैं न फेंकने की कोशिश की है कि हमारा जो छोटे मजोले वो हैं हमारे हाँ जो हाससिल्फ हमारे हाँ जो एक जिलाएक उतपाद की जो अनूठी योजरा है इन तमाम जगों से बनने वाले जो हमारे उतपाद हैं वो विजेशी मार्केट में कमपीट करने जाएं अब हो यह रहा है कि विजेशी मार्केट में जब हमारे कई उतपाद ऐसे जब पहुंचे हैं तो उन्हें बड़ा अच्छा रिस्पॉंस ही मिल रहा है तो जाहिर सी बात है कि जब निर्यात होगा जब हमारे सामान बाहर जाएगा और और लोगों को जो और भी उस चेत्र में काम कर रहे होंगे उनको भी एक प्रेणा मिलती है कि हम भी हमारा भी सामान एक्सपॉर्ट हो हमारी भी चीजें बाहर जाए बहुत सारा मेजान इबे और तमाम सारे जो बड़े बड़े ऑनलाइन प्लेटॉम्स हैं उन पर हमारे उत पाथ चले गए अब मिर्जापुरो सोन की तरफ इंकरेज होगी क्योंकि एक प्रतिसपर्दा भी होती है कि गाउं में अगर हमने देखा कि आप कुछ कर रहे हैं और अगर आप नेशन वाइड अगर इसका फाइदा देखें तो उत्तर प्रदेश अगर यह करेगा तो बाकी राज भी इसी तरह काम सुरंट करेंग कि उत्तर प्रदेश में इसा हो रहा है तो क्यों नहीं हमारे ऐसा हो जैसा कि हमारे हां कि कई राजियों ने अपने हां कर रहे हैं तो उस तरह से मुझे लगता है कि एक यह जो प्रतिस्पादात्मक महौल और विद एडिक्वेट सपोर्ट मत्तब एक उपयुक्त उनको मद करेंगे तो उसका फाइदा एक बड़ा ब्यापक होगा बहुत बड़े बैमाने पर इसमें रोजगार सजीथ होगा आज हम नावाड गये थे तो जो ग्रामी लंचल के लोग है उनके उन्होंने अपने छोटे-छोटे इस्टार लगा रखके थे और उनका कहना था कि जो ब पर इवरतन आया है बढ़ता विदेशी निवेश डेक्टर रही सिंग जी जो आतुम निजवर भारत की बात जो प्रधान मंति कह रहे थे उसको मजबूत निव देगा कि आने वाले समय में जो आतुम निजवरता की बात कर रहे तो उस पर हम खरे साबित होंगे और खड़ भी रहे जो भी रहा आप अगर देखे कि भारत के उत्पादों ने ही पूरी दुनिया में यानि पहली सताब्दी में ही एक प्लिनी जो है वो रूता है कि रोम से 55 करोड सेस्टर जो है वो भारत की और बहे चले जा रहे हैं और दूसरी तरफ आप देखे कि उसके बाद जो अठार्मी शताब्दी शत्रमी शताब्दी में आएंगे तो वहाँ डेनियल डिफो कहता है कि मतलब यूरोप के लोग क्या पागल हो गए हैं कि भारती कपड़े तो आप देखे उस समय ये कोई बहुत बड़ी कंपणियों के बने हुए कपड़े नहीं थे बहुत बड़ी पे काम हो रहा है दूसरी तरफ जो इन्वेस्टमेंट आ रहा है अफडियाई की जिसकी बात आप करते हैं कि आप देखे हमारे देश में अभी बहुत सारा हुनर है बहुत सारा कौशल है बहुत सारी मेधा है ये अभी अपने अपार्चुनिटीज को वो फ्रूटफुल उ चाहिए और वित्त के मामले में चुकि अभी हम एक दुनिया के अगर उसमें परिद्रश्ट में देखें तो कमजोर हैं तो हमें बाहर से वित्त चाहिए तो प्रधानमंत्री जी ने सबसे कहा क्या है कि अगर आप विश्वसनियता के साथ रिटर्न चाहते हैं तो भारत यानि भारत के पास जो पुरानी थाती है या जो आज है हमारे पास मैंने पहले ही कहा डिमांड है, डेमोक्रैसी भी है, हमारे पास टिकाउपन है, हमारे पास स्टेबिलिटी भी है, हमारे पास रिटन देने में विश्वसनियता यानि एकाउनमी हमारी इतनी नीचे नहीं जा प्रदान मंत्री जी की बात दुनिया सुनती है और जिस तरह की बाते कल उन्होंने अपने उसमें रखी तो वो भरोसा करके जो निवेश आएगा वो भारत की तस्वीर और तकदीर को काफी है तक चेंज करेगा गलोरिफाई करेगा और मैं फिर कहता हूं कि वो आत्म निरभर प्रदान मंत्री जी ने पहले ही कह दिया है कि आत्म निरभर्ता हमारी एक नीति नहीं यह तो भारत की समवेदना है ना यह भारत का कौशल है जिसको हमें इसके जरिये आगे ले जाना तो मुझे लगता है उसमें वो सबसे जादा मदद काईगा सरकार की जो नीतिया है नीतियां सही नहीं अब लगता है जिस तरीके के हालात है जिस तरे निवेश आ रहा जिस तरे उद्दोग आगे बढ़ रहा जिस तरे इस्रमकों को काम के उसर मिल रहा है जिस तरे ग्रामिल भारत बदल रहा कि सरकार सही नीतियों पर काम कर रहा है और सही दिसम चल लगी जो सस्टेनिबिल्टी की बात चार डी की बात नहीं बहुत लेखें टो ये जो चार चीजें है और इसके साथ उन्होंने कहा जो जो दोक्टर गई सिंग जी ने विजिकर किया सुस्टेनिविल्टी है, टब होती है कि जब नीतियं एक रू कता होती है, लोगतंत्र है सरकारे पहले कुछ और थी आज कुछ और है अनगलग सरकारे होती हैं लेकिन ब्रॉडली जो तार पर और जो हमारी नीतिय हैं या हमारी यार्थि नीतिय है उसमें कोई बहुत बदलाव नहीं होते हैं और जब कोई रांथिकारी बदलाव नहीं होते हैं एक जैसी एक जाहसी को करें funded चूँट बलकि हम सुधारात्मक कदम उठाते हैं, या संशोर्धानात्मक रवईये के साथ चलते हैं, जैसा कि अभी हाल में हमने कृष्ट सम्बंदी तीन कानूनों में और श्रम सम्बंदी जो कई सारे सुधार हुए इनमें हमने देखा, तो उससे हम क्या होता है कि हम उस रास्ते पर रहना होता है, वो अपनी सस्टेनिमिल्टी उसके लिए सबसे पहले वो होता है, तो डेमोग्राफी हमारी सस्टेनिमिल्टी का एक बड़ा कारण तो यह दि देती है, कि 130 करोड की जो पापुलेशन है, इतना बड़ा कंज्यूमर बेस है, इसके बाद फिर हमारा डेमोक्रि वो हर तरह के बिजनस को आगे बाढ़ने के लिए, ओवराल को लेकर के क्या है, छोटा सा कमेंट, तेकि ओवराल में मैं सीधी बात कहना चाहूंगा, कि प्रधान मंत्री जी का जो एक आत्म निर्भर भारत का संकल्प है, और प्रधान मंत्री जी का जो आहवान है, FDI उन द कि जो शक्ती है वो इंप्रूव होगी और भारत दुनिया में एक ताकत के रूप में आगे उभरने जा रहा है, बिलकुल अगर कोविट के दौर में पूरी दुनिया में एकोनामी नीचे जा रही थी, तमाम लोग बेरोजगार हो रहे थे, भारत ने उस दौर में भी अप उनों ने, तो आने वाला जो समय है, जिस तरह निवेस आ रहा है, जिसकी बात प्रशानमती जी ने की, कि 13 दी कोविट 19 के दौरान निवेस वड़ा है, भारत मजबूत इस्तितिम होगा, निवेस और बढ़ेगा, रोजगार का उसर आएंगे, क्रस्य और ग्रामीर भारत ब अन्यवाद, नमस्कार